नूह में पिछले दिनों हुई हिंसा के बाद प्रशासन और राज्य सरकार अलर्ट पर है। ऐसे में नूह में एक बार फिर विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल आज ब्रजमंडल यात्रा निकालने जा रहे थे। इस यात्रा को लेकर देश भर में हलचल मची हुई थी, यहां तक कि अदालत की भी नजर थी। चारों ओर से दबाव पड़ने के बाद Haryana सरकार और नूह जिला प्रशासन ने यात्रा को मंजूरी नहीं दी थी। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। नूह में शांतिपूर्ण तरीके से इक्यावन लोगों की सांकेतिक शोभा यात्रा निकाली गई। महामंडलेश्वर स्वामी धर्मदेव के नेतृत्व में साधु संतों और हिंदू संगठनों से जुड़े लोगों ने भारी पुलिस बंदोबस्त के बीच नलेश्वर मंदिर में जलाभिषेक किया। जिले की सभी सीमाओं पर लगाए गए नाकों पर पुलिस बल की मौजूदगी रही। जल अभिषेक यात्रा में हिंदू मुस्लिम एकता देखने को मिली। बीजेपी नेता चौधरी जाकिर हुसैन ने भी साधु संतों के साथ जल अभिषेक किया। वहीं जल अभिषेक के लिए जाने की तैयारी कर रहे लोगों को पुलिस ने समझा बुझाकर सेक्टर 11 के मंदिर में जल अभिषेक करवाया। बीजेपी नेता मोतीराम शर्मा को पुलिस ने हिरासत में लिया। आपको बता दें कि मोतीराम शर्मा शोभा यात्रा आयोजन समिति के सदस्य हैं। उनके नाम की शोभा यात्रा में शामिल होने की स्वीकृति भी थी। दरअसल पिछली बार जब जुलाई में शोभा यात्रा निकाली गई थी तब नूह में हिंसा भड़क गई थी। इसमें छह लोगों की जान चली गई थी, इसलिए प्रशासन अब एहतियात बरत रहा था। तो वहीं Haryana के गृह मंत्री अनिल विज ने कहा, हम पूरी जांच कर रहे हैं। नूह में अब तक 300 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, उसमें अभी जांच चल रही है। कांग्रेस के विधायक मामन खान को जांच में शामिल होने के लिए पुलिस ने नोटिस भेजा है, क्योंकि मामन खान की गतिविधियां भी संदिग्ध लग रही हैं। कांग्रेस के तमाम छोटे बड़े पदाधिकारियों ने नूह में हिंसा फैलाने में साजिश की है। db live ki report.